तो भई सीन ये के अभी आठ बज रहे हैं और मैं इस वक छट पेस्टी हूँ क्योंके यहां पे लाइट अच्छी होती है और एक घंटे बाद अभी मेरा मैज का पेपर है लेकिन व्लॉग बनाने भी ज़रूरी है क्योंके यूट्यूब पे सारे पैसे होते हैं कंसिस्टेंस अब जब तक मैं पेपर देता हूँ आप लोग जरा यह चेक करें अच्छी है यह उके सो पेपर हो गया है असानी था इतना मुश्किल भी नहीं था और अभी नाश्ता करना है मैंने फिर उसके बाद बात करते हैं अच्छा बई तो नाश्ता कर लिए मैंने और क्लास बाइदवे भी चल रही हैं ऑनलाइन और जब क्लास एक ओवर होती है और उसके बीच में थोड़ी सी ब्रेक आती है तो हम व्लॉगिंग शुरू कर देते हैं अच्छा करें दो दो यस सब्क्राइब कर दो दोलने कले जलिए लिए पर टिश कर दोड़ा आप लिए और पूर लएक हो गिए आपनी लिए लाइपस्टाल या पूरी रूटीन दिखातें और शुझात जिसमें कोई पास्ट पर ऐसा एवेंट होता है जिसको आप अपनी वीडियो में स्टोरी टेलिंगे थ्रू नरेट करते हैं I generally like to make those vlogs which are based upon storytelling और जहें cinematics बनाने का शोक है Story-based vlogs बनाने के लिए आपके पास बहुत सारा time होना चाहिए और कोई event होगा तो उस पर व्लॉग बनाओगे ना तो मेरे बास इतना जनरली टाइम होता निया क्योंके First of all studies और फिर when you start YouTube from scratch So you have to be very consistent in uploading videos So I am trying to make these daily kind of vlogs Okay so अभी दो बजरे और मिझे नमाज पढ़के ट्यूशन जाना है पढ़ने के लिए Sad life Okay so boys पढ़ाई शड़ाई हो गी और बाकी सारे काम भी हो गए तो अब as you all know that there's corona and stuff and we all must stay in quarantine But आपका भाई है खत्रों का किलाडी ठीक है ना तो अभी मैं जा रहूँ क्रिकेट केलने लेकिन Six feet distance is mandatory तो भाई as you all know के due to the lockdown and stuff road तो सारी ब्लॉक है So आपका भाई ड्राविंग सीख रहा है मुझे पहले कोई इती खास ड्राविंग ने आती थी So it is a golden chance for me to learn how to drive अजे प्राविंग का जिस्टार्ब्स फ तो जाए ब्लॉक है झाल झाल And some of you were curious के मैं अपनी वीडियोज एडिट करने के लिए कौन साफ़वेर यूज करता हूँ So, टेंशन नी लेनी, ब्रो, अगली वीडियो सी पे आरी है Scene ये है के सुबा मेरा उर्दू का पेपर भी है और मझे ये व्लोग भी आज के आज ही एडिट करना है So, this is it for this video and I will see you in the next one Peace out